तो लीजे, इंस्टेंट गुलकन बनकर बिल्कुल तयार है, इसे बनाने में ना तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, और ना ही ये चीनी का बना हुआ है, विदाउट चीनी है, हेल्ट के लिए बहुत ज़्यादा बैनिफीशल है, रोज इसे खाएं, गर्मियों में तो खास कर गुलकन खाना चाहिए, आखों की रोशनी के लिए बहुत अच्छा होता है, डाइजेशन सिस्टम को हमारे इंप्रूव करता है, मैमरी पावर को बढ़ाता है, बलेड को प्यूरिफायर करता है, बहुत सारे इसके अपने गुड हैं, और इसमें जितनी वी चीजे हमने डाली है, उनके सब के अपने अपनी गुड है, हर चीज की तासीर इसमें ठंडी है, चाहें सौफ हो, चाहें फूल हो, तो सारी चीजे बहुत अच्छी हैं, इसे जरूर बनाएं, हेलो फ्रेंड्स, तन्वीज किचिन में आपका स्वागत है, और आज हम बनाने जा रहे हैं गुलकन, गुलकन बनाएंगे लेकिन थोड़ा अलग तरीके से, एक तो हम इसे चीनी से नहीं बना रहे हैं, हम बनाएंगे आज इसे, मिश्री से, और दूसरा हम इसमें डालेंग आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं, जो बहुत टेस्टी लगता है खाने में, तो आएए देखते हैं, इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, तो हमने ली हैं यहाँ पर आधा कप गुलाब की पतियां, गुलाब की फूल को तोड़ लिया, उसमें से पतियां अलग कर ली और उसके हमने मिश्री, लेकिन मिश्री आपको लेनी है, जो दागे वाली आती है, यानि यह डेले वाली मिश्री लेनी है, यह हमने 200 ग्राम मिश्री ली है, यह बारीक कटे काजू है, यह आप अपनी इच्छा नुसार ले सकते हैं, जितना आपको डालना है, यह हमने एक टेबल स्पून के करीब हमने कटे हुए बदाम लिये हैं आप अखरोड भी डाल सकते हैं एक पिंच साइट्रिक एसिट तस से बारा इलाइची के दाने निकाल लिये हैं यह हमने यह साबुत दाने इन्हें कुछ नहीं करना पीसना भी नहीं है क्योंकि इसके साथ हमने लिया है इलाइची होती है हरी इलाइची उसको हमने थोड़ी सी चीनी डालके या मिश्री डालके आप पीस सकते हों से इसमें हम सब मिश्री का यूज कर रहे हैं तो हमने इसे मिश्री डाल के थोड़ी सी मिश्री डाली और इलाइची डाली उसको पीस लिया है तो एक टीस्पून यह पाउडर ले आए राइची का और थोड़ी सी मिश्री जो नीचे बच जाती है छोटे-छोटे टुकड़े जो रह जाते हैं वो लिए हमने और एक टीस्पून सौंफ आईए इसे बनाना शुरू करते हैं अब सबसे पहले हमें इस पाउडर बनाना है पाउडर बढाने के लिए जो यह बड़े-बड़े देले हैं इनको हम पहले तूर लेंगे किसी चीज से चोटे-चोटे कर लेंगे मिकशी में पीस लेंगे यह मैंने पीस के रखा हुआ है अब हमें पैन लेना है और पैन में हम डालेंगे सबसे पहले गुलाब की पत्तियां और ये गुलकन जो हम बना रहे हैं वो इंस्टेंट गुलकन है तो बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत सारी हमेरे कोई चीजे भी नहीं चाहिए नहीं तो पुलकन बनाने हुए लंबा प्रोसेस लगता है तीन से चाहर दिन का टाइम लगता है और धूप में पकाना पड़ता है उसको और अब हम इसमें ये मिश्री का पाउडर डालेंगे और इस पाउडर को डालने के बाद हम गुलाब की पत्तियों को इसमें अच्छे से मेश करेंगे हाथ से ही मेश करना है यह हमने कोखुत अच्छे से इसमें गुलाब की पत्तियों को मेश कर लिआ में और जो ये थोड़ा-थोड़ा पानी सा दिख रहा है इतको मेश करने की वज़े से दूसरा हमने जो गुलाब की पत्तियां धोई थी वो भी थोड़ी गीली थी उसमें पानी था इस वज़े से भी हो रहा है तो इस तरीके से हम इसे अच्छे से पांस से साथ मिनट तक मैश कर लेंगे और अब मैश करने के बाद इसमें हम डालेंगे पिसी हुई चीनी का पाउडर सौफ और इलाइची के दाने और अब हम इसे धीमी आज पे पकाएंगे अब हमने इसे धीमी आज पे रख दिया है और इस को बिलकुल अज पे पकाना है आज तेज नहीं करनी है पत्तियां बहुत सेंस्टिव होती है जलना शुरू हो जाएंगी इसलिए हमें बिल्कुल से माच पे से पकाना है धीर धीरे जो मिश्री हमने मिश्री का पाउडर डाला है वो मेल्ट हो रही है और मेल्ट होके बिल्कुल पानी बन रही है और पानी बनने के बाद धीर धीरे चाशनी के रूप में धीरे धीरे टाइट होना शुरू होगी बढ़ा तोड़ाई से चलाते रहें 10 से 7 से 8 मिनिट लगेंगे से बनाने में हमें और जो हमें गुलकंत बनाने के लिए गुलाब का यूज़ करना हैं। कई बार सवाल पूछा जाता है ये कि कौन सा गुलाब ले तो जो देसी गुलाब होता है छोटा वाला वो लेना है कलर आप कोई सा भी देसी गुलाब में ले सकते हैं और गैनिक गुलाब भी आ रहे हैं वो भी ले सकते हैं कलर कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, बस देसी गुलाब होना चाहिए, जिन गुलाब में कोई स्मेल नहीं होती, वो गुलाब नहीं लेना है, अब इसको हम सास से आठ मिनट पकाएंगे, लेकिन बिल्कुल सेम आज़ पे, आप इसे धीमी आज़ पी पकाते हुए हमें 5 मिनट हो चुके हैं, अब इसमें हम डालेंगे साइटिक एसेट, साइटिक एसिट इसलिए डाल रहे हैं, ताकि इसमें जब हम इसे रखेंगे, तो चीनी इसमें चीनी या जो हमने मिश्री डाली है, वो इसमें कस्ट्लाइज ना जमेना इस वज़े से डालते हैं अगर आपके पास साइट्रिक अचिड नहीं है तो आप इसमें एक सी देड़ चम्बच शहर डाल सकते हैं उससे भी यह नहीं जमेगा और या फिर एक चम्बच नीमु का रज बी डाल सकते हैं और अब इसके साथ ही हम डाल देंगे यह जो हमने कटे हुए काजू और बदाम डाले हैं रखे हैं वो भी डाल देते हैं क्योंकि थोड़ा थोड़ा यह इसके साथ पक जाएंगे तो खाने में भी अच्छे लगेंगे यह ड्राइफ फूट्स गुलकंद हो गया और यह माउथ फ्रेशनर का काम बहुत अच्छा करता है इसको तो आप ऐसे ही खा सकते हैं और ना ही हम इसमे कोई कलर डाल रहे हैं और कोई क्विजरबेटिव डाल रहे हैं सिर्फ हमने साइट्रिक अच्छिड डाला हैं वो भी इसली डाला है कि इसमें क्रिस्ट्लाइजेशन ना हो जब इयूब रखा जाए और इसको आप 6 महीने तक आराम से 6-7 महीने तक रख सक आप फ्रिज में रखके इसे स्टोर करें किसी काज की शीशी में रखें तो यह बिल्कुल भी खराब नहीं होगा अब दो से तीन मिनिट इसे और पकाएंगे बस जाधा गाणा नहीं करना हमको इसे अब यह बनकर बिल्कुल तयार है यहस को हम बन कर देते हैं और इसको हम ठंडा करेंगे अब यह गुलकन बनकर बिल्कुल तयार है और ठंडा भी हो चुका है और इसमें हम मिलाएंगे यह जो हमने छोटे-छोटे पीसिस की मिश्री रखी थी ये ओप्षनल है खाने में जब हम इसको खाते हैं तो इसकी क्रंची नेस आती है मुँ में तो अच्छी लगती है अगर किसी को नहीं पसंद है तो आप ना डालें और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसे बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे और आपको इसे रखना आए तो आप काँच के जार में इसे भरके रख सकते हैं तो लीजे इंस्टन गुलकन बनकर बिल्कुल तयार है इसे बनाने में ना तो बहुत जादा टाइम लगता है और ना ही ये चीनी का मना हुआ है विदाउट चीनी है, हेल्ट के लिए बहुत जादा बैनिफीशल है रोज इसे खाएं गर्मियों में तो खास कर गुलकन खाना चाहिए आँखों की रोशनी के लिए बहुत अच्छा होता है, डाइजेशन सिस्टम को हमारे इंप्रूव करता है, मैबरी पावर को बढ़ाता है, ब्लेड को प्यूरिफायर करता है मैं जिटनी वी चीज़ें हमने डाली है उनके सबके अपने अपनी गुड है हर चीजर की तासीर है जाहें फूल हो, चाहें तो सारी चीज़े बहुत अच्छी हैं इसे जरूरिफीज बनाए और बिल्कुल अलग पेस्ट देता है यह क्योंक्कि जो कॉमिनेशन है फूल की पत्तियों का गुलाब का और जो हमने ड्राइ फूर्स डाले उन दोनों का कॉंबिनेशन इतना टेस्टी लगता है इसे बना के ज़रूर देखें तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रसिपी के साहँ